तो आज की वीडियो एक और नए wireless microphone की है और ये एक काफ़ी वेल नोन ब्रांड से है Godox का। तो जैसे आप यहाँ बॉक्स में देखोगे Godox की ब्रांडिंग हो रखी है। Godox एक ऐसा ब्रांड है जो हम स्टूडियो में काफ़ी सालों से यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो लाइटिंग हो, बट माइक्रोफोन में भी Godox है, काफ़ी टाइम से है। बट हमने सोचा क्यों ना ये एक प्रोफेशनल माइक्रोफोन जो Godox का है उसको ट्राई करते हैं। अब बढ़िया चीज़ क्या है Godox की, अगर आप यहाँ पे देखोगे इंडिया में वन ईयर ऑफिशियल वारंटी होती है। कई लोगों को अभी तक नहीं पता, तो just to make you aware कि अब ऑफिशियली इंडिया में अगर आप Godox का कोई भी प्रोडक्ट ले रहे हो वन ईयर वारंटी के साथ आता है। तो एक काम करते हैं, इस बॉक्स को जल्दी से अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कि माइक्रोफोन के साथ साथ क्या क्या मिलता है। तो ये वाला जो माइक्रोफोन मेरे पास है ये है Godox का WEC Kit 2। इसका किट 1 भी आता है, उसमें सिंगल ट्रांसमीटर सिंगल रिसीवर होता है। इस वाले में मैं आपको अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। बेसिकली हमें दो ट्रांसमीटर मिलते हैं, एक रिसीवर होता है। तो बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहली चीज़ ये कैरी केस है। अब एक चीज़ जो बढ़िया है, ये काफ़ी स्टर्डी है, मतलब आप जब होल्ड करोगे, अगर मैं इसको प्रेस भी कर रहा हूँ काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और अगर ये गिर विर भी जाता है तो ऐसा कोई इशू नहीं है। तो आपके जो माइक्रोफोन है वो काफ़ी सेफ रहते हैं इसके अंदर। तो एक बार इसको ओपन करके देखते हैं और अंदर क्या कुछ है। तो इस तरीके से ऊपर की तरफ यहाँ पे केबल्स हैं, नीचे की तरफ हमारा ये चार्जिंग केस है जिसके अंदर अपने रिसीवर ट्रांसमीटर हैं। इसकी बात मैं आगे करूंगा, एक बार हम इसको साइड में रख देते हैं। तो बेसिकली बॉक्स के अंदर हमें इन टोटल तीन केबल्स मिलती हैं। सबसे पहला ये सी टाइप केबल जिसको आप चार्ज करने के लिए यूज़ कर सकते हो। उसके बाद है अपना टी आर एस केबल और T R R S cable. तो टी आर आर एस बेसिकली आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो, टी आर एस अपने कैमरा में। और साथ में ये दो विंड स्क्रीन या डेड कैट भी मिलती हैं जिनको आप अपने ट्रांसमीटर्स में यूज़ कर सकते हो। तो ये है इसका चार्जिंग केस। अगर आप देखोगे ड्यूल टोन में है, ब्लैक एंड ग्रे, तो देखने में काफ़ी सही लगता है। अगर मैं इस तरीके से ओपन करूं, यहाँ पे आपको एक डिजिट दिख रहा होगा। बेसिकली ये परसेंटेज दिखाता है आपके चार्जिंग केस का। तो ये जो केस है ये स्टोरेज के लिए भी यूज़ होता है, साथ ही साथ इसको आप चार्जिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो अभी टेन ये इसलिए दिखा रहा है because इसकी टेन परसेंट बैटरी बची है, क्योंकि ये साथ ही साथ जैसे ही हम ट्रांसमीटर रिसीवर यूज़ करते हैं वापस बॉक्स के अंदर डालते हैं, ये ऑटोमेटिकली उनको चार्ज करने लग जाता है। टॉकिंग अबाउट चार्जिंग, इसकी जो बैटरी है सिंगल ट्रांसमीटर की अगर मैं बात करूं अप टू एट आवर्स है, बट अगर आप इस बॉक्स के साथ यूज़ कर रहे हो, यूज़ करने के बाद आप चार्जिंग केस में डाल रहे हो, तो इन टोटल आपको चौबीस घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो I would say एक हफ्ते तक ईजिली आप इससे कंटिन्यूसली शूट कर सकते हो। तो यहाँ पे बॉक्स के अंदर दो ट्रांसमीटर हैं, एक रिसीवर है। सबसे पहले मैं ट्रांसमीटर की बात कर लेता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो नॉर्मली मैंने नोटिस करी वो है इसका वेट। काफ़ी लाइट वेट है। जो इसके ट्रांसमीटर्स हैं वो सिर्फ ट्वेल्व ग्राम्स हैं और जो रिसीवर है वो सिक्सटीन ग्राम्स हैं। तो दोनों ही ट्रांसमीटर रिसीवर काफ़ी लाइट वेट है। और इसका डिफरेंस आपको एक्चुअली कब पता लगेगा, जब आप इनको यूज़ करते हो कॉलर पे लगा के शर्ट या टी शर्ट पे, तो ये ज़्यादा हैवी नहीं होंगे, जिस वजह से कई बार क्या होता है अगर ये ज़्यादा फ्रंट या बैक हैवी रहता है ना, तो आपके नेक पे या शर्ट पे रब होता है, जिस वजह से ऑडियो ख़राब हो सकती है। लाइट वेट होने से फ़ायदा हो जाता है कि आपका माइक जिस डायरेक्शन में आप लगा रहे हो वहाँ पे ही रहेगा। तो अब एक काम करते हैं, पहले मैं रिसीवर को बाहर निकालता हूँ, ठीक है। तो अभी ट्रांसमीटर्स कनेक्टेड नहीं है, तो जैसे ही मैं पहला ट्रांसमीटर निकालता हूँ, let's see कितना जल्दी ये कनेक्ट हो रहे हैं आपस में।
I think एक सेकंड के अंदर आपस में कनेक्ट हो गए हैं। ये दूसरा भी मैंने निकाला है, तो अब दोनों आपस में कनेक्टेड है, तो इनका जो कनेक्शन स्पीड है that is good. तो अब एक काम करते हैं, पहले थोड़े से फीचर्स एक्सप्लोर करते हैं, फिर हम इसकी ऑडियो क्वालिटी देखेंगे। तो यह है इसका रिसीवर, काफ़ी सिंपल सा इसका यूज़र इंटरफेस है। T X one T X two लिखा है, दोनों ही ट्रांसमीटर्स हमारे कनेक्टेड हैं, तो इसलिए यहाँ ग्रीन लाइट्स दिख रही हैं। और यहाँ पे इस साइड पे एक ये एम का बटन दिया हुआ है, इसको अगर मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो इस तरीके से हमारा स्टीरियो और मोनो हम स्विच कर सकते हैं। इसका मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो यहाँ पे पेयरिंग का बटन है जिसको यूज़ करके आप पेयरिंग कर सकते हो अगर या आपस में पेयर नहीं हुए हुए। उसके बाद यहाँ माइनस प्लस का बटन है, इसका फीचर भी मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूँगा। आप इसके लेवल्स कम ज़्यादा कर सकते हो। एंड इस साइड पे सिंपली ये पावर का बटन है, इसको अगर मैं लॉन्ग प्रेस करके रखता हूँ यहाँ पे ये पावर ऑफ हो जाएगा। लॉन्ग प्रेस अगर हम करते हैं तो ये हमारा रिसीवर पावर ऑन हो जाएगा। और ऑन होते ही जो इनकी कनेक्टिविटी आपस में I think एक सेकंड से भी कम में आपस में कनेक्ट हो गए हैं। यहाँ पे ये three point five M M output jack है, इसको आप यूज़ कर सकते हो अपने कैमरा या फ़ोन में लगाने के लिए। और ये है आपका क्लिप जिसको आप डायरेक्टली हॉट शू में लगाने के लिए यूज़ कर सकते हो। और ये है इसके दोनों ट्रांसमीटर्स। इस साइड पे आपको एक पावर का बटन दिखेगा और यहाँ पे नॉइस रिडक्शन और लिंक या पेयर का बटन है। तो ऑब्वियसली पेयर दबाओगे तो पेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी। और अगर ये नॉइस रिडक्शन वाले बटन को आप सिंगल प्रेस करते हो तो नॉइस रिडक्शन यहाँ से ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। और ये साइमल्टेनियसली दोनों सिंक हो जाएंगे। अगर आप एक में नॉइस रिडक्शन ऑन या ऑफ कर रहे हो तो ये दूसरे में भी उसके ऑन एंड ऑफ कर देगा। और तीनों यूनिट्स में चाहे रिसीवर हो या ट्रांसमीटर हो, आपको सी टाइप सेपरेट पोर्ट्स भी मिलते हैं। तो मान लेते हैं अगर आप चार्जिंग केस नहीं भी लेके चल रहे, आप इंडिविजुअली भी इनको चार्ज कर सकते हो। और इस कैरी बॉक्स का ये भी फ़ायदा हो जाता है कि अगर बाई चांस से ड्रॉप भी होता है, गिरता भी है, तो आपके जो माइक्रोफोन है वो सिक्योर रहेंगे। और ये जो चार्जिंग केस है इसको चार्ज करने के लिए नीचे की साइड सी टाइप पोर्ट है। एक चीज़ मुझे सही लगी, पहले मुझे एक्चुअली माइनस पॉइंट लग रहा था कि अगर मैं इसको टेबल पे रख के चार्ज करना चाहता हूँ तो नॉर्मली पीछे की साइड होते हैं चार्जिंग पोर्ट, बट ये प्रैक्टिकल है because अगर ये खड़ा भी रहेगा नॉर्मली ये बहुत ईजिली गिर जाते हैं तो वो डैमेज कर सकता है, इसलिए नीचे की साइड सी टाइप पोर्ट है ताकि आप इसको इस तरीके से रख के टेबल पे चार्ज कर सकते हो। तो सबसे पहला फीचर है कि आप स्टीरियो मोनो दोनों में रिकॉर्ड कर सकते हो। अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो ये मोनो में रिकॉर्ड हो रही है, मतलब इसके जो दोनों आ, हमारे ट्रांसमीटर्स हैं इससे जब मैं आवाज़ जो भी रिकॉर्ड हो रही है वो एक ही चैनल पे हो रही है। अब इसका फ़ायदा ये है कि आपको एडिटिंग में थोड़ा ईजी रहेगा, बट होता क्या है जब आप दो लोगों का इंटरव्यू ले रहे हो या पॉडकास्ट कर रहे हो, आप चाहते हो एक का ऑडियो अलग चैनल पर आए दूसरे का अलग आए, तो उसके लिए हमारे यहाँ पे रिसीवर में एक बटन है, उसको अगर मैं तीन चार सेकेंड के लिए लॉन्ग प्रेस करके रखता हूँ तो इस तरीके से आप देखोगे जो लाइट है वो ब्लू टर्न हो चुकी है, जिसका मतलब है कि अभी आपको एक चैनल पे ऑडियो आ रहा होगा। और अब अगर मैं ये माइक पास लेके आता हूँ तो एक बार और ट्राई करते हैं, तो अभी आपको एक चैनल पे ऑडियो आ रहा होगा और अब दूसरे चैनल पे ऑडियो आ रहा होगा, और अगर मैं दोनों को सेम डिस्टेंस पे रखता हूँ तो आपको ऑलमोस्ट सेम ऑडियो आ रहा होगा। तो ये है स्टीरियो मोड। तो आप mono stereo depending on the situation इस माइक्रोफोन में बहुत ईजिली रिसीवर से चेंज करके सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे साइड में आप देखोगे ऑरेंज कलर का यहाँ पे बटन है जो डी एन आर है, बेसिकली डायनामिक नॉइस रिडक्शन। तो अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो इसी माइक से आ रहा है, ठीक है। अब मैं एक आपको चीज़ दिखाता हूँ, अभी आपको एक ग्रीन लाइट दिख रही होगी। अब अगर मैं सिंगल प्रेस करता हूँ डी को आप देखना लाइट इसकी ऑरेंज हो चुकी है और अब नॉइस रिडक्शन बेसिकली एनेबल हो चुका है। तो अभी तो ये इंडोर सिचुएशन में है। एक बार एक काम करते हैं, मैंने अभी नॉइस रिडक्शन ऑफ कर दिया, ठीक है। अभी मैं दो तीन सेकंड के लिए चुप होऊंगा, फिर इसको ऑन करूंगा और देखते हैं कुछ डिफरेंस आता है या नहीं आता। फिर हम एक आउटडोर सैम्पल लेंगे, ठीक है। तो आपने देखा होगा जब लाइट बेसिकली ऑरेंज हुई है तो नॉइस रिडक्शन एनेबल हो चुका है। तो ये है नॉइस रिडक्शन के साथ एक ऑडियो सैंपल, सो that आपको आइडिया लग जाए कि अगर आप घर पे वीडियोस बनाने वाले हो, व्लॉग करने वाले हो तो कैसा आउटपुट आएगा। बट एक रियलिटी चेक के लिए हम आउटडोर चलते हैं और वहाँ पे एक सैंपल लेते हैं। तो अभी हम आउटडोर लोकेशन पे आ गए हैं, थोड़ा इसका ऑडियो टेस्ट करने। मैंने यहाँ पे क्लिप कर लिया माइक को। तो अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो ये Godox के ही माइक से आ रही है, सो that एक आपको आइडिया लग जाए कि आउटडोर में जैसे अभी हम नॉर्मली यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं और ये ऑडियो हम एडिट नहीं करेंगे ताकि आपको नेचुरल एक सुनने को मिल जाए कि भाई आसपास ऑडियो कैसी आ रही है। पीछे मेरे एक सड़क है जहाँ थोड़ी गाड़ी वाड़ी जा रही है तो वो नॉइस कैसे आ रही है, that you will get a fair idea. तो टॉकिंग अबाउट नॉइस, एक काम करते हैं, अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो नॉइस कैंसिलेशन ऑन नहीं है। मैं एक बार ये बटन दबाता हूँ नॉइस कैंसिलेशन का, दो तीन सेकंड चुप होऊंगा, फिर ऑन करेंगे, फिर डिफरेंस सुनते हैं। तो अब नॉइस कैंसिलेशन ऑन हो गया है, यहाँ पे मेरे को ऑरेंज लाइट दिख रही है। तो नॉइस कैंसिलेशन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखने वाली है कि मेरी आवाज़ जैसे पहले जितनी क्रिस्प आ रही थी उतनी आ रही है नहीं आ रही, मिड्स कैसे हैं, हाइस कैसे हैं, तो वो नॉइस कैंसिलेशन का मेन वही डिफरेंस सुनने लायक होता है। तो इससे एक आपको आइडिया भी लग जाएगा कि नॉइस कैंसिलेशन कैसे काम कर रहा है। एक बार वापस मैंने प्रेस करके इसको नॉइस कैंसिलेशन ऑफ कर दिया है। तो जो ऑडियो आप सुन रहे हो सिक्सटीन बिट में आती है, just to let you know कि टेक्निकली क्या जो ऑडियो है वो आप कैप्चर कर सकते हो। तो अब हम इसका डिस्टेंस टेस्ट कर रहे हैं। Godox क्लेम करता है 200 मीटर तक हम इसको लेके जा सकते हैं और ऑडियो क्रिस्प एंड क्लियर आना चाहिए। तो बीच में कुछ ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है, मैं अभी कैमरा को ही देखते हुए पीछे जा रहा हूँ। I think अभी मैं ऑलमोस्ट साठ सत्तर फीट दूर आ चुका हूँ। अगर अभी तक ऑडियो आ रहा है आई थिंक प्रैक्टिकली, क्योंकि हम 85 एम एम पे शूट कर रहे हैं तो देखने में आपको शायद क्रॉप लगेगा, बट हम फ़ोन से भी एक बी टी एस ले रहे हैं so that you will get a fair idea कि इसका डिस्टेंस कितना है। अभी मैं I think easily hundred feet से दूर आ चुका हूँ और अगर अभी तक ऑडियो क्रिस्प एंड क्लियर आ रहा है then I think it's doing a good job. और एक काम करते हैं, अभी मैं कैमरा को फेस कर रहा हूँ, अगर मैं बैक दिखाते हुए लेता हूँ ऑडियो, पीछे की तरफ चल रहा हूँ, तो अगर ऑडियो आ रहा है नहीं आ रहा, because ये ऑब्स्ट्रक्शन है, मैं बैक दिखा रहा हूँ, तो अगर अभी तक ऑडियो सही आई थी देन आई थिंक लाइक सही काम कर रहा है, डिपेंडिंग कि इसका जो 200 मीटर का रेंज ब्रांड क्लेम करता है। और इसमें एक और बढ़िया फीचर है कि आप गेन एडजस्टमेंट कर सकते हो माइनस और प्लस सिक्स। तो अभी जो आप ये ऑडियो सुन रहे हो ये हमने ज़ीरो पे रखा हुआ है, ठीक है। तो अभी एक काम करते हैं, एक बार माइनस प्रेस करते हैं, ठीक है। तो अभी हमने माइनस वाला बटन प्रेस किया, तो अभी आपको सुनते सुनते थोड़ा सा जो लेवल है वॉल्यूम का वो कम हो गया होगा, क्योंकि हमने माइनस सिक्स डी बी पे डाला है। अब अगेन अगर एक बार हम प्लस प्रेस करते हैं तो हमने एक बार प्लस प्रेस करा है तो हम ज़ीरो पे आ गए हैं। एक और बार अगर हम प्लस को प्रेस करते हैं तो अब हम प्लस सिक्स पे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये तीन लेवल्स आपको मिलते हैं और ये काफ़ी सही है। आप अपने रिसीवर से ही एडजस्ट कर सकते हो, कैमरा से या फ़ोन जो भी आप यूज़ कर रहे हो, और ये काफ़ी कन्वीनियंट है। दो बार माइनस दबाओगे तो एकदम माइनस सिक्स पे आ जाओगे, दो बार प्लस दबाओगे प्लस सिक्स और सेंटर पे ज़ीरो पे रहता है। तो ये एक आपको आइडिया दे देगा कैसे आप डिफरेंट सिचुएशंस में अपने लेवल्स को माइक्रोफोन से ही एडजस्ट कर सकते हो ताकि एडिटिंग में आपको ज़्यादा झंझट ना करना पड़े। और फाइनली अगर हम कंपेटेबिलिटी की बात करें तो ये एक ऐसा माइक्रोफोन है बेसिकली जो आप अपने कैमरा में लगा सकते हो, ठीक है, अपने फ़ोन में लगा सकते हो और साथ ही साथ पीसी एंड लैपटॉप या इवन आईपैड में आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली ऑलमोस्ट सारे डिवाइसेस कंपेटेबल हैं, तो एक ही माइक्रोफोन लेके आप मल्टीपल डिवाइसेस में उसको एक ही साथ यूज़ कर सकते हो। तो जो Godox WEC Kit 2 है बेसिकली उन क्रिएटर्स के लिए या वीडियो प्रोड्यूसर्स के लिए है जो काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यू शूट करते हैं। आप गेमिंग करने वाले हो, पॉडकास्ट करते हो या इंटरव्यू ज़्यादा ले रहे हो, इवन अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हो तो उस हिसाब से काफ़ी सही है because आप फ़ोन पीसी दोनों में ही लगा के इसको यूज़ कर सकते हो। कॉस्ट जो इसका है I think M R P around eleven thousand है इस वाले किट का, और जो किट वन आता है जिसमें सिंगल रिसीवर और सिंगल ट्रांसमीटर है वो I think around fifty three hundred के आसपास है। एग्जैक्ट प्राइसेस मैं यहाँ पे डिस्प्ले कर दूंगा, जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। तो दो दिन पहले हमने इसका ऑडियो सैंपल जो भी आपने सुना वो रिकॉर्ड करा था, तो अभी मैंने सुना कैसा ऑडियो है, क्या परफॉर्मेंस है। अभी भी जो आप सुन रहे हो वो इसी माइक से ऑडियो आ रहा है, अनएडिटेड है। तो सुनने के बाद मुझे कुछ चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले जिस प्राइस पे माइक आता है, WEC Kit 2 जो है I think ग्यारह हज़ार एम आर पी है, टेन थाउजेंड नाइन नाइन्टी, और जो सिंगल किट है जिसमें एक ट्रांसमीटर एक रिसीवर है वो फाइव थाउजेंड नाइन नाइन्टी की है। तो इस प्राइस के हिसाब से आउटपुट काफ़ी सही है। और नॉर्मली क्या होता है माइक्स में जब हम नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन करते हैं, जो अभी भी एक बार मैं ऑन कर ही देता हूँ, तो अब नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन करने पे क्या होता है, आवाज़ ना बहुत पतली हो जाती है, बेस ख़त्म हो जाता है, जो इस माइक में मुझे वो चीज़ नहीं लगी। तो वापस अगर मैं नॉर्मल मोड में इसको वापस ले आता हूँ तो ऑल ओवर I think जिस प्राइस पे माइक आ रहा है उस हिसाब से ऑडियो काफ़ी सही है, बेस अच्छा है, लोज मीडियम्स हाइज तीनों ये काफ़ी सही से रिकॉर्ड कर रहा है, बैटरी बैकअप अच्छा है, कैरी के साथ में आता है, फीचर्स वगैरह सब सही हैं, और वो फीचर अच्छा है कि आप minus six zero plus six पे इसको चेंज कर सकते हो। बस एक चीज़ इसमें है कि क्योंकि अब जितने भी फ़ोन्स आ रहे हैं I think पिछले दो साल में सब में सी टाइप पोर्ट है माइक वाला। अब इस तरीके से आप अडेप्टर ले सकते हो because इसके साथ जो आपको केबल मिलेंगी वो T R R S to T R S cable है। तो इस तरीके से आप इस जैक को अपने अडेप्टर में लगा के अपने फ़ोन में रिसीवर को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा I think सही है, ऐसा कोई दिक्कत हमें लगी नहीं। आपके क्या व्यूज़ हैं, आपने ऑडियो सुना, do comment and let me know. इसके जो बेस्ट बाय लिंक होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। So that's it, I will see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.